एक बार फिर से सभी प्रोग्राम अधिकारियों का इस डिजिटल कार्यशाला में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। पिछली दो डिजिटल कार्यशाला के माध्यम से हमने ये जाना था कि किस प्रकार से हम किसी अकाउंट को डीएक्टिवेट कर सकते हैं PFMS के अंदर और नए अकाउंट को मैप कर सकते हैं PFMS के अंदर। अब एडमिन आईडी के माध्यम से लॉगिन करने के बाद हमारा ये अगला जो कार्यक्रम है वो मुख्यतः आधारित है कि किस प्रकार से हम एडमिन आईडी के अंडर कार्य करने वाले डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर यूजर्स को बनाएं, क्योंकि हिमाचल प्रदेश एवं इसके अधीन विभिन्न जिलों में, मुख्यतः जिला कांगड़ा में हमारे पास PFMS के माध्यम से जो कार्य चल रहा है एनएसएस का, वो लगभग तीन चार साल पहले से जो है उसमें PFMS के admin ID, data operator, data approver पहले से बने हुए थे। तो ऐसी स्थिति में क्योंकि बहुत से स्कूलों ने अभी जो रिसेंट मैपिंग कर रखी है वो एनएसएस के पुराने PFMS अकाउंट के माध्यम से कर रखी है। कुछ ही चुनिंदा ऐसे स्कूल हैं या एनएसएस यूनिट्स हैं जिन्होंने अन्य तरीकों के PFMS आईडी का उपयोग करके मैपिंग अभी पूर्ण की है। तो ऐसी स्थिति में जो ऐसे एनएसएस यूनिट्स जिन्होंने एनएसएस की अपनी ही लॉगिन आईडी और पासवर्ड के माध्यम से मैपिंग कंप्लीट की है, उनको ये देखने में ज़रूर आएगा कि उनके PFMS अकाउंट के अंदर डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर जो है वो पुराने ही अभी कार्य कर रहे हैं, जबकि जिन इंस्टीट्यूशंस ने एनएसएस PFMS एडमिन आईडी और पासवर्ड के माध्यम से मैपिंग नहीं की है और जिनको अन्य PFMS आईडी के माध्यम से जो है, अन्य या नई PFMS आईडी के माध्यम से जो है मैपिंग करने का अवसर दिया गया था, उनके लिए ये स्थिति अलग रहेगी। परंतु जिन यूनिट्स ने जो है पुराने PFMS NSS अकाउंट के माध्यम से लॉगिन करके अपनी मैपिंग की थी, उनको ये देखने में जरूर आएगा कि उनके डाटा ऑपरेटर, डाटा अप्रूवर जो हैं वो पहले से बने हुए हैं। परंतु क्योंकि डाटा ऑपरेटर जो कि प्रोग्राम अधिकारी रहते हैं और डाटा अप्रूवर जो किसी कंसर्न यूनिट के या स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं, वो या तो मुख्यतः ऐसे केसेस हमारे पास आएंगे जिसमें वो या तो ट्रांसफर हो चुके होंगे अपने इंस्टीट्यूशन से या फिर वो जो है रिटायर हो चुके होंगे। और अगर वो ट्रांसफर हो चुके हैं, रिटायर हो चुके हैं, तो डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर आईडीज के जो यूजर आईडी और पासवर्ड होंगे वो भी या तो वो आपको प्रोवाइड कर दिए गए होंगे उन ट्रांसफर्ड या रिटायर्ड एम्प्लॉयज़ के माध्यम से, तब तो ठीक है, अदरवाइज आपको जो है उनको गेट करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। तो ऐसी स्थिति में जो है हम ये कार्य भी कर सकते हैं कि हम जो पुराने डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर हैं उनकी आईडीज को डिसेबल कर दें और उनके स्थान पर जो है नए data operator data approver develop करें। जिन इंस्टीट्यूशंस को जो कि मुख्यतः अभी नई एनएसएस इकाइयां इस वर्ष में या गत वर्ष में ओपन हुई हैं, जिनको जिन्होंने PFMS की अन्य प्रकार की आईडी के माध्यम से जो है अपनी मैपिंग अभी हाल ही में कर रखी है, उनके लिए तो क्योंकि फर्स्ट टाइम ही डाटा ऑपरेटर डाटा अप्रूवर बनने हैं, या फिर उस PFMS आईडी में already data operator data approver किसी और स्कीम के लिए बने हुए होंगे, परंतु जो एनएसएस के PFMS आईडीज पासवर्ड जो उनके अपने थे उनके डाटा ऑपरेटर डाटा अप्रूवर को हमें जो है या तो डिसेबल करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पुराने पासवर्ड या तो नहीं मिलेंगे, और अगर मिल भी गए तो उनको आपको रीसेट करना पड़ेगा, उनके प्रोफाइल को रीसेट करना पड़ेगा, क्योंकि उनका नाम जो है उनके ट्रांसफर या रिटायरमेंट के साथ जो है उनका काम और नाम जो है वो खत्म हो चुका होता है किसी PFMS आईडी के अंदर। तो ऐसी स्थिति में सबसे पहले हमें ये देखना है कि हम ये पता कैसे लगाएं कि हमारे डाटा ऑपरेटर डाटा अप्रूवर जो हैं एनएसएस के PFMS आईडी के अंदर कौन से हैं। तो उसके लिए हमें एडमिन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके लेफ्ट साइड के मेन्यूज जो यहाँ सामने दिख रहे हैं इसमें मास्टर्स ऑप्शन पे जाके यूजर्स ऑप्शन के अंदर मैनेज ऑप्शन पर जाना है, और मैनेज ऑप्शन पर जाने के बाद हमारे पास आ, सर्च बटन पे डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आपको जो है ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इस विद्यालय में जो है हमारे पास कंसर्न यूनिट के जो हैं एडमिन आईडी और साथ में डाटा अप्रूवर और डाटा ऑपरेटर जो लॉगिन है वो दिखाई दे रहे हैं। तो इन आईडीज पर आप जिसको आप एनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं उसको आप क्लिक करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल DA जहां लिखा है तो जाहिर सी बात है डाटा अप्रूवर है, और डीओ जहां लास्ट में लिखा है डाटा ऑपरेटर है। तो अगर मैं चाहूं डाटा अप्रूवर को डिसेबल करना तो कैसे करेंगे? डाटा अप्रूवर वाली आईडी पर आप रेड कलर में जो आईडी इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर डिसेबल बटन प्रेस कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में जब आप डिसेबल बटन प्रेस करते हैं तो आप यहाँ पर are you sure you want to disable ये ऑप्शन आएगा, इसमें आप ओके प्रेस करेंगे। और यहाँ पर रीजन फॉर डिसेबल, रीजन क्या है, ट्रांसफर्ड रिटायर्ड, क्योंकि कंसर्न एम्प्लॉय तो ट्रांसफर हो गया है या रिटायर हो गया, फिर other in case of death और what ever the case, जो भी कुछ केस हो सकता है आप उसको मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पर इस केस में रिटायर्ड की हम बात कर देंगे। और डिसेबल इफेक्टिव डेट, इसको आप जिस दिन डिसेबल कर रहे हैं वो डेट भी मेंशन कर सकते हैं। जब आप इसको मेंशन करते हैं और सेव करते हैं तो आपके पास जो है यूजर डिसेबल्ड सक्सेसफुली मैसेज आ जाता है। तो इस प्रकार से आपका ये जो यूजर था डाटा अप्रूवर वाला, जिसको यूज़र टाइप में एजेंसी डाटा अप्रूवर बताया था, वो डिसेबल हो गया। और जब आप यहाँ पर बैक जाते हैं तो आपको ये इसका जो स्टेटस अब दोबारा सर्च करके देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर स्टेटस में ये जो अप्रूवर का अकाउंट था ये डिसेबल पाया जाएगा। अभी डाटा ऑपरेटर का जो पुराना लॉगिन है, क्योंकि ये एम्प्लॉय भी जो हैं ये भी ट्रांसफ़र हो चुके हैं कंसर्न इंस्टीट्यूशन से, जो मैं जानता हूँ। तो ऐसी स्थिति में अगर मुझे आ, इनको भी डिसेबल करना है तो फिर से वही प्रोसेस, सिंपल क्लिक करेंगे एंड डिसेबल बटन प्रेस करेंगे तो वो डिसेबल्ड का मैसेज आ जाएगा और फिर आप बैक जाकर उसका स्टेटस देख सकते हैं। जैसे अगर मैं इसको डिसेबल कर दूं तो ओके, और reason for disable then in that case transferred ये केस है, तो इसकी भी हालांकि जिस दिन ट्रांसफ़र हुए थे उस दिन ये काम हो जाना चाहिए था, परंतु एज पर the instructions या फिर जो भी रिसेंट टाइम्स हमारे पास आती रहती हैं हम उनको फॉलो करते हुए जो है जैसे आज की डेट में इस ट्रांजैक्शन को पूरा कर रहे हैं तो उसको हम आज की डेट मेंशन कर देंगे। तो सेव बटन प्रेस करते ही यूज़र डिसेबल्ड का मैसेज यहाँ पर प्रोपिगेट हो जाएगा। उसके बाद बैक और फिर दोबारा सर्च करते हैं तो दोनों IDs data approver data operator जो है वो डिसेबल हो गई। और इसके बाद जो है आ, क्योंकि आपकी जो फर्स्ट आईडी है वो तो एडमिन आईडी है, उसको आप डिसेबल ना करें, सिर्फ और सिर्फ अप्रूवर और ऑपरेटर आईडीज अगर कोई आपको अलग से लगती हैं आपकी एडमिन आईडी के अलावा, उनको आप डिसेबल कर दें, ताकि फिर आप नए सिरे से नए यूजर क्रिएट करके और with new user data operator user, data approver user and new password of data approver and data operator आप बना सकें। और फिर वो आपका अपना कंसर्न यूजर आईडी पासवर्ड होगा जिसके माध्यम से जो है आप लॉगिन कर सकते हैं for the purpose of data operator. अब डाटा ऑपरेटर के अलग अलग कार्य हैं जिसमें बेसिकली वो हम अगले कार्यशाला में सीखेंगे कैसे आप जो हैं कोई वेंडर क्रिएट करेंगे जिससे आप सामान परचेज करते हैं, उसकी रजिस्ट्रेशन होनी है। इसके अलावा आपने बिल क्रिएट करने हैं। वो सारे काम तब होंगे जब डाटा ऑपरेटर डाटा अप्रूवर की आईडीज आपके पास अवेलेबल होंगी। वो हम सीखेंगे अगली कार्यशाला में। फिलहाल अभी तक जो हमारे पास कार्य है वो ये है कि हमने जो है पुराने ऐसे डाटा ऑपरेटर डाटा अप्रूवर के आईडीज जो कि या तो ट्रांसफ़र हो चुके हैं या रिटायर हो चुके हैं, इन that case आपको उनको या तो डिसेबल करना है या फिर उनको रीसेट करना है, परंतु रीसेट से ज़्यादा बेटर ऑप्शन ये है कि आप उसको जो है डिसेबल कर दें और नया यूज़र जो है वो क्रिएट करें, because in case of reset जो थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी आपके पास और आ, समय बचाने के लिए ज़रूरी है कि आप डायरेक्ट डिसेबल कर दें, अदरवाइज रीसेट करने के लिए आपको ज़्यादा समय लगेगा comparative to in case of disablement and enabling the new user. तो आज की कार्यशाला में बस इतना ही। आप इस कार्य को शीघ्र अतिशीघ्र पूरा करें और किसी समस्या के लिए जो है आप हायर अथॉरिटीज से और उनके द्वारा अधिकृत किसी अन्य प्रोग्राम अधिकारी या व्यक्ति विशेष से संपर्क साध सकते हैं। धन्यवाद।